Wipro बाईबैक खुदरा निवेशकों से इतने शेयर वापस खरीदे कंपनी ने, निवेश को लेकर एक्सपर्ट की ये है सलाह। विप्रो बाईबैक विप्रो ने 26.96 करोड़ शेयरों को बाईबैक करने यानी वापस खरीदने का कार्यक्रम तैयार किया, जो कंपनी की चार दशमलव नौ एक फीसदी हिस्सेदारी के बराबर है। इसके लिए चार सौ पैंतालीस रुपये का भाव तय किया गया और इस हिसाब से यह बायबैक करीब बारह हजार करोड़ रुपए का था। चेक करें कि खुदरा निवेशकों ने जितने शेयर कंपनी का प्रस्ताव रखा था उसका कितना हिस्सा कंपनी ने खरीदा। विप्रो बाईबैक आईटी सेक्टर की दिग्गज कंपनी विप्रो विप्रो ने 12,000 करोड़ रुपए के शेयर बायबैक को पूरा कर लिया है। इस कार्यक्रम के तहत खुदरा निवेशकों से एक्सेप्टेंस रेशियो सतहत्तर दशमलव चार शून्य फीसदी रहा, यानी कि कंपनी ने खुदरा शेयर होल्डर्स के ऑफर किए हुए सतहत्तर दशमलव चार शून्य फीसदी शेयरों को वापस खरीद लिया है। यह कंपनी के पिछले ट्रैक रिकॉर्ड के हिसाब से ही रहा है। इससे पहले के चार बायबैक ऑफर के दौरान यह रेशियो 50 से 100 फीसदी के बीच रहा था। शेयरों की बात करें तो फिलहाल बीएसई पर यह शून्य दशमलव छह चार फीसदी की मजबूती के साथ तीन सौ चौरानवे दशमलव एक शून्य रुपये के भाव wipro share price पर ट्रेड हो रहा है। किस भाव पर विप्रो ने किया है शेयर बायबैक? विप्रो ने छब्बीस दशमलव नौ छह करोड़ शेयरों को बायबैक करने यानी वापस खरीदने का कार्यक्रम तैयार किया, जो कंपनी की चार दशमलव नौ एक फीसदी हिस्सेदारी के बराबर है। इसके लिए चार सौ पैंतालीस रुपये का भाव तय किया गया और इस हिसाब से यह बायबैक करीब बारह हजार करोड़ रुपए का था। इसके लिए रिकॉर्ड डेट 16 जून का फिक्स किया गया और यह बायबैक 30 जून को पूरा हुआ। बायबैक का पंद्रह फीसदी हिस्सा छोटे निवेशकों के लिए आरक्षित था। निवेशकों को कितना मिला फायदा? रिकॉर्ड डेट को विप्रो तीन सौ इक्यासी दशमलव तीन शून्य रुपये के भाव पर बंद हुआ था, यानी कि शेयर होल्डर्स को अपने शेयरों को सोलह दशमलव सात फीसदी मुनाफे पर बेचने का मौका मिला। इस प्रकार जितना शेयरों की तेजी से निवेशक कमाते, उससे काफी ज्यादा बायबैक से उन्होंने कमा लिया। एक साल में विप्रो सात फीसदी से अधिक फिसला है, जबकि बायबैक ने महज 18 दिनों में निवेशकों को दोहरे अंकों में मुनाफा दे दिया। निवेश पर कितने मुनाफे की गुंजाइश? घरेलू brokerage firm Motilal Oswal financial services ने विप्रो को न्यूट्रल रेटिंग दी है और इसमें निवेश के लिए तीन सौ साठ रुपये का टारगेट फिक्स किया है। यह मौजूदा लेवल से करीब नौ फीसदी डिस्काउंट पर है। ब्रोकरेज का कहना है कि कंपनी 10 साल से ग्रोथ को लेकर जिन दिक्कतों से जूझ रही है, उससे निपटने के लिए मजबूत स्ट्रैटेजी लागू करती है और वापस पटरी पर लौटती है, तभी उसका रुझान इस शेयर को लेकर पॉजिटिव होगा।